इस वीडियो में हम लोग बाल्कन क्षेत्र के तनाव के बारे में जानेंगे। दोस्तों, इस तनाव को राष्ट्रवादी तनाव भी कहा जाता है। आइए यहाँ ऊपर ध्यान दीजिए, 1871 के बाद यूरोप में गंभीर राष्ट्रवादी तनाव का स्रोत बाल्कन क्षेत्र था। दोस्तों, वर्ष है 1871, तो 1871 के बाद यूरोप में एक क्षेत्र है बाल्कन क्षेत्र। यहाँ पर बहुत ही गंभीर तनाव हुआ। यह तनाव किस प्रकार का था? तो राष्ट्रवादी तनाव था। राष्ट्रवाद को हम देश प्रेम भी बोल सकते हैं, जिसको देशभक्ति बोलते हैं। तो दोस्तों, 1871 के बाद यूरोप में जो गंभीर राष्ट्रवादी तनाव हुआ था, इस तनाव का स्रोत क्या है? स्रोत को हम बोल सकते हैं जड़ बोल सकते हैं। जड़ क्या है इस तनाव का? या फिर हम बोल सकते हैं शुरुआत। तो इस तनाव का शुरुआत कहाँ से हुआ था? तो बाल्कन क्षेत्र। तो बाल्कन क्षेत्र से तनाव का शुरुआत हुआ था, मतलब ध्यान में रखिए तनाव का स्रोत बाल्कन क्षेत्र था। दोस्तों, आपने अभी पढ़ा कि यूरोप में बाल्कन क्षेत्र से तनाव शुरू हुआ। आगे आप पढ़िएगा कि ये तनाव जो है प्रथम विश्व युद्ध करा देती है। आगे यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर इस क्षेत्र में भौगोलिक और जातीय भिन्नता थी। दोस्तों, बाल्कन क्षेत्र में भौगोलिक स्थिति जो है वो अलग-अलग थी। दोस्तों, बाल्कन क्षेत्र तो बहुत बड़ा था, तो इसका भौगोलिक स्थिति जो है अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग थी और बाल्कन क्षेत्र में अलग-अलग जाति के लोग भी रहते थे। यहाँ पर है जातीय भिन्नता, मतलब भिन्न-भिन्न जाति के लोग यहाँ पर रहते थे। भिन्न-भिन्न बोलिए या फिर अलग-अलग बोलिए, एक ही बात है। तो आप इस बात को हमेशा ध्यान में रखिए कि बाल्कन क्षेत्र में भौगोलिक और जातीय भिन्नता थी। आगे अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, इस क्षेत्र के निवासी को आमतौर पर स्लाव पुकारा जाता था। दोस्तों, बाल्कन क्षेत्र में जो लोग रहते थे उन लोगों को क्या पुकारा जाता था? तो स्लाव पुकारा जाता था। ध्यान में रखिएगा ये शब्द स्लाव थोड़ा अजीब है, पर इसे ध्यान में रखिए कि बाल्कन क्षेत्र में जो लोग रहते थे, बाल्कन क्षेत्र के निवासियों को स्लाव पुकारा जाता था। अब आगे यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर बाल्कन क्षेत्र में रूमानी राष्ट्रवाद के विचारों के फैलने और ऑटोमन साम्राज्य के विघटन से स्थिति काफी विस्फोटक हो गई। दोस्तों, बाल्कन क्षेत्र में किन-किन कारणों से स्थिति जो है विस्फोटक हो गई? तो एक यहाँ पर विचार के बारे में दिया हुआ है, मतलब सोच के बारे में दिया हुआ है। कौन सा विचार है वो? तो रोमानी राष्ट्रवाद के विचार, जिसे हम रोमानी राष्ट्रवाद का सोच भी बोल सकते हैं। तो ये जो है रोमानी राष्ट्रवाद का विचार, ये फैल गया। कहाँ पर फैल गया? तो बाल्कन क्षेत्र में। फिर आगे एक और बात दिया हुआ है, तो है ऑटोमन साम्राज्य।
दूसरी बात ये हो गया कि ऑटोमन साम्राज्य जो था उसका विघटन हो गया। विघटन मतलब होता है टूटना, तो ऑटोमन साम्राज्य जो है वो टूट गया। तो दोस्तों ये दोनों बड़ी बातें हैं। नंबर वन ये कि रोमानी राष्ट्रवाद जो है इसका विचार फैला, और नंबर टू ये बात है कि ऑटोमन साम्राज्य का विघटन हुआ। तो इन दोनों बातों से बाल्कन क्षेत्र में स्थिति जो है काफ़ी विस्फोटक हो गई। अब आगे यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर बाल्कन राज्य एक दूसरे से ईर्ष्या करते थे और हर एक राज्य अपने लिए ज़्यादा से ज़्यादा इलाका हथियाने की उम्मीद रखता था। दोस्तों ये जो Balkan Kshetra है ये ना कई सारे राज्यों में बटा हुआ था और यहाँ के जो राज्य हैं ये एक दूसरे से बहुत ही जलते थे, मतलब ईर्ष्या करते थे। आपने पहले पढ़ा था ना कि Balkan Kshetra में भौगोलिक और जातीय भिन्नता थी। दोस्तों आज भी हमारे कई सोसाइटी में कुछ लोग बोलते हैं मैं बड़ा जाति का हूँ, कुछ लोग बोलता है मैं बड़ा जाति का हूँ, कुछ लोग बोलते हैं मेरे पास ज़्यादा पैसा है, कोई बोलता है मेरे पास ज़्यादा पैसा है। इसके कारण क्या होता है कि एक दूसरे से लोग जलता है। तो यही बात था Balkan Kshetra में भी, वहाँ भी भौगोलिक और जातीय भिन्नता थी, जिसके कारण वहाँ के राज्य एक दूसरे से ईर्ष्या करते थे। और दोस्तों वहाँ का जो राज्य था, Balkan Kshetra का राज्य, वो राज्य सोचता था कि मेरे पास ज़्यादा क्षेत्र हो, मेरा राज्य सबसे बड़ा हो, मतलब ये कि ज़्यादा से ज़्यादा इलाका हथियाने का उम्मीद रखता था। दोस्तों वीडियो पॉज करके दो बार इसे अच्छे से पढ़ लीजिए। अब आगे यहाँ पर ध्यान दीजिए, रूस, जर्मनी, इंग्लैंड, ऑस्ट्रो हंगरी की हर ताकत Balkan Kshetra पर अन्य शक्तियों की पकड़ को कमज़ोर करके क्षेत्र में अपने प्रभाव को बढ़ाना चाहती थी। दोस्तों यहाँ पर कुछ देशों का नाम दिया हुआ है, ये सारे देश जो है दोस्तों ये सब जो है रूस, जर्मनी, इंग्लैंड, ऑस्ट्रो हंगरी, ये सब ना अपना हर ताकत, मतलब पूरा ताकत, जितना भी ताकत इसके पास है पूरा पूरा ताकत लगाकर जो Balkan Kshetra पर और भी शक्तियों की जो पकड़ थी, मतलब और भी देशों की जो पकड़ थी, उस पकड़ को कमज़ोर करके क्षेत्र में अपने प्रभाव को बढ़ाना चाहती थी। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक बात ये कि अगर आपसे Balkan Kshetra में तनाव से संबंधित कोई क्वेश्चन पूछे तो आप इस आंसर को लिख दीजिए। मैंने यह एक आंसर तैयार किया है। दोस्तों कभी-कभी एग्जामिनर करता क्या है, क्वेश्चन में थोड़ा बदलाव कर देता है। आपको सिंपल रूप से दे देगा क्वेश्चन कि Balkan Kshetra में तनाव के क्या कारण थे। दोस्तों इसी क्वेश्चन में थोड़ा सा बदलाव कर देगा, आपसे पूछ देगा बाल्कन प्रदेशों में राष्ट्रवादी तनाव क्यों पनपा, क्षेत्र के जगह प्रदेश का उपयोग कर देगा। तो दोस्तों कंफ्यूज नहीं होना है, क्वेश्चन को समझिए और आंसर लिख दीजिए। आगे यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर परिस्थितियां और जटिल इसीलिए हो गई क्योंकि बाल्कन क्षेत्र में बड़ी शक्तियों के बीच प्रतिस्पर्धा होने लगी। दोस्तों प्रतिस्पर्धा को हम बोलते हैं इंग्लिश में कंपटीशन। दोस्तों बड़ी शक्तियां जो था, मतलब ताकतवर देश जो था, उन ताकतवर देशों के बीच प्रतिस्पर्धा मतलब जिसको बोलते हैं कंपटीशन, वो कंपटीशन होने लगी। मतलब दोस्तों बाल्कन क्षेत्र पर कंपटीशन होने लगा, सब देश ज़्यादा से ज़्यादा इलाका हड़पना चाहते थे। कंपटीशन मतलब क्या होता है? तो कंपटीशन में होता है ये कि सब लोग एक दूसरे को पछाड़ कर आगे बढ़ना चाहता है। तो दोस्तों बाल्कन क्षेत्र में भी यही हो रहा था, बड़ी शक्तियों में प्रतिस्पर्धा होने लगा, जिससे ये हुआ कि परिस्थिति जो है बाल्कन क्षेत्र का और भी जटिल हो गया। यहाँ पर एक से बढ़ के एक ताकतवर देश जो है हर ताकत बाल्कन क्षेत्र पर प्रभाव बढ़ाने के लिए लगा देता था। अब आगे यहाँ पर ध्यान दीजिए, इससे इस इलाके में कई युद्ध हुआ और अंततः प्रथम विश्व युद्ध हुआ। दोस्तों ये सारे जो देश हैं ये बाल्कन क्षेत्र में अपना व्यापार और उपनिवेश ये तो बढ़ा रहा था, व्यापार और उपनिवेश के अलावा भी अपना सैन्य ताकत को बढ़ा रहा था, अपना सेना को मजबूत कर रहा था, क्योंकि यहाँ पर प्रतिस्पर्धा हो रही थी, जिसमें अधिक ताकत थी वो अधिक क्षेत्रों पर प्रभाव जमा रहा था। मतलब ये कि दोस्तों बाल्कन क्षेत्र में बहुत सारे युद्ध हुआ, कई युद्ध हुआ, यहाँ की परिस्थितियाँ जो है वो परिस्थितियाँ जटिल हो गया और दोस्तों अंत में जाकर क्या होता है तो प्रथम विश्व युद्ध हो जाता है। तो दोस्तों बाल्कन क्षेत्र के बारे में यही सब बात है कि अठारह सौ इकहत्तर के बाद जो है यूरोप में अगर तनाव हुआ था, राष्ट्रवादी तनाव, तो उसका कारण जो है बाल्कन क्षेत्र था। दोस्तों बाल्कन क्षेत्र में किस प्रकार की भिन्नता थी? तो भौगोलिक और जातीय भिन्नता थी। दोस्तों बाल्कन क्षेत्र में किस कारण से स्थिति जो है विस्फोटक हो गई थी? तो रूमानी राष्ट्रवाद के फैलने और ऑटोमन साम्राज्य के विघटन से। तो इन सब बातों को ध्यान में रखिए। बाल्कन क्षेत्र के जो राज्य थे ये एक दूसरे से ईर्ष्या करते थे। दोस्तों ये राज्य किस चीज़ का उम्मीद रखते थे, मतलब ये राज्य क्या करने को सोचते थे? तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा इलाका हथियाने का उम्मीद रखते थे। दोस्तों मैं रिवाइज करा रहा हूँ, आप ध्यान से सुनिए। दोस्तों आपने किन ताकतवर देशों के बारे में पढ़ा जो अपना हर ताकत लगाकर बाल्कन क्षेत्र पर अन्य शक्तियों की पकड़ को कमजोर करके क्षेत्र में अपने प्रभाव को बढ़ाना चाहती थी? तो इसका आंसर होगा रूस, जर्मनी, इंग्लैंड, ऑस्ट्रो हंगरी। यही सब देश जो है बाल्कन क्षेत्र में अपने प्रभाव को बढ़ाना चाहती थी। दोस्तों बाल्कन क्षेत्र में परिस्थितियां और जटिल होने का क्या कारण था? तो दोस्तों बाल्कन क्षेत्र में जितने भी बड़ी शक्तियां थी उन शक्तियों के बीच प्रतिस्पर्धा होने लगी थी, जिससे आगे चल के क्या हुआ तो आगे चल के कई युद्ध हुआ और अंततः प्रथम विश्व युद्ध हुआ। तो दोस्तों ये आपको लगभग याद हो गया होगा। आपने जो स्क्रीनशॉट लिया होगा उसे अच्छे से दो तीन बार पढ़ लीजिए तो आपको आंसर अच्छे से याद हो जाएगा।